नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आप देख रहे हैं माई फंडामेंटल। तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Indian railway finance corporation limited के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके आगे की स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। बहुत बहुत चांसेस हैं कि आपको ये आईपीओ मिला है, इसका allotment आपके पास आया है, आपको कोई आईपीओ मिलता नहीं है और जब मिलता है तो आपकी सिचुएशन ऐसी हो जाती है। ये दूसरा पीएसयू स्टॉक है जिसने ऐसा बिहेव किया है। पहला तो है दोस्तों एसबीआई कार्ड्स, उसकी भी listing सेंटीमेंट्स की वजह से discount पे हुई थी और इसकी भी listing जो है वो दोस्तों discount पे हुई है। तो अगर आप इस स्टॉक को अभी भी होल्ड कर रहे हो, अगर आपने बेच दिया है फिर तो बात करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है क्योंकि आपके पास तो स्टॉक बचा नहीं है। और अगर आप अभी भी होल्ड कर रहे हो, आपने मेरी लास्ट टाइम वीडियो देख के इसको होल्ड किया है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आप इसका प्रीवियस क्लोज देख सकते हैं, हालांकि इसकी listing ही आज हुई है। उसके बाद अगर मैं बात करूं दोस्तों इसकी ओपनिंग की, तो ओपनिंग इसकी कमज़ोर होती है, लगभग पाँच परसेंट के आसपास इसकी listing होती है discount पे। उसके बाद हाई की अगर मैं बात करूं तो ये बनाता है twenty five point four five का और दोस्तों लो बनाता है twenty four point three five का। हालांकि वहां से ये काफ़ी ज़्यादा रिकवर हो चुका है और आप देख सकते हैं लगभग one point six one percent का आपको जंप दिखाई दे रहा है, लगभग ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो ये अप चल रहा है। हालांकि अपने दोस्तों 26 प्राइस से ये अभी भी नीचे चल रहा है। ट्रेडेड वॉल्यूम की अगर मैं बात करूँ तो 24 करोड़ thirty three lakh thirty nine thousand four hundred forty seven shares जो हैं वो दोस्तों ट्रेड हो चुके हैं। आप यहाँ पे ऑर्डर बुक देख सकते हैं, ऑर्डर बुक में अभी भी आपको सेलिंग प्रेशर सामने दिखाई दे रहा है। लोग जो हैं वो अपने शेयर्स बेच रहे हैं discount पे ही, उन्हें लगता है कि ये आने वाले समय में और ज़्यादा पिटेगा। डिलीवरी की हालांकि मैं बात करूँ तो जो जिनको allotment नहीं मिला है या फिर लोग discount पे जो मिल रहा है उसको देखते हुए इसमें बाइंग कर रहे हैं। आप देख सकते हैं तेरह करोड़ या साढ़े तेरह करोड़ शेयर्स जो हैं वो बोल सकते हैं कि लोग अपने घर पे लेके गए हैं। शानदार डिलीवरी उठाई जा रही है। तेरह करोड़ शेयर्स जो हैं वो दोस्तों डिलीवरी डिलीवरी पे उठाए जाएं, ये बहुत ही बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है और ये डाटा आपके सामने है। और एक चीज़ जो मैं आपको बोलूँगा कि आपको ये नहीं बेचना चाहिए। अगर आपने अभी तक बेचा नहीं है और आपने होल्ड किया है, काफ़ी चांसेस हैं कि आप इसको होल्ड कर रहे होंगे अगर आपने मेरा वीडियो देखा है। डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया सेक्टर से ये बिलोंग करता है। डेफिनेटली कोविड नाइन्टीन की वजह से आपको इसमें गिरावट दिखाई दी होगी या फिर कोविड नाइन्टीन की वजह से इनका बिजनेस नहीं चल रहा है, बट कब तक नहीं चलेगा। मोनोपोली में है इनका सेक्टर और मोनोपोली में है दोस्तों रेलवेज़। तो मोनोपोली वाली चीज़ को अगर आप बेच दें तो इसमें आपकी ही बेवकूफ़ी है। लॉन्ग टर्म में आप इस स्टॉक को अपने पास रखिए, पहला कारण है ये पीएसयू है, क्योंकि ये गिरेगा भी उस हिसाब से नहीं जिस हिसाब से प्राइवेट कंपनियाँ गिरती हैं। पहला तो कारण है होल्ड करने का ये। दूसरा, अगर आप लॉन्ग टर्म होल्ड करोगे तो आपको दोस्तों डिविडेंड डील शानदार मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि पाँच परसेंट से ज़्यादा मिलेगा, तो एफडी के रिटर्न्स वहाँ से आपके आ गए। और तीसरा दोस्तों कि ये कंपनी यहाँ से आपको डबल रिटर्न्स कमा के दे सकती है, यानी कि अगर ये 25 पे भी ट्रेड कर रहा है तो आने वाले समय में आपको 50 भी दिखाई देगा। आपको मैं फिर से बता दूं, ये ज़्यादा से ज़्यादा अठारह साढ़े अठारह तक गिर सकता है, इससे ज़्यादा तो गिरेगा ही नहीं। और आपने हो सकता है कि एक लॉट से ज़्यादा ना लिया हो, और अगर आपने ज़्यादा भी लिए होंगे तो दो तीन से ज़्यादा लॉट्स आपने नहीं लिए होंगे, मतलब कि आपने ज़्यादा से ज़्यादा तीस या फिर पचास हज़ार ही इसमें लगाया है। और अगर आपने इतना लगाया है तो आप डेफिनेटली इसको एवरेज आउट भी कर पाएंगे अगर ये गिरता है। हालांकि मुझे चांसेस नहीं दिखते हैं, बजट में पूरी क्लैरिफिकेशन हो जाएगी कि ये गिरेगा कि नहीं। अगर सरकार इस अपॉर्चुनिटी को कैप्चर कर पाई तो आपको एक बड़ी रैली दिखाई देगी और यहाँ पे ये मौका आपको दिखाई देगा। और अगर आपने इसको लिया नहीं है, कुछ मेरे जैसे भी लोग होंगे जिनको इसका भी allotment नहीं मिला है, यानी कि इससे अभी मैं क्या बोलूँ कि मेरी किस्मत ख़राब है या अच्छी, मैं नहीं जानता, बट मेरे को इसका भी allotment नहीं मिला है। तो मैं अगर allotment नहीं मिला मेरे को, तो अगर आप मेरे को पर्सनली पूछोगे कि आप क्या इसमें बाइंग करना चाहोगे, तो डेफिनेटली मैं इसको पिक करूँगा। पहला कारण है इस सेक्टर से ये बिलोंग करता है, दूसरा इनके पास मोनोपोली है, और तीसरा जो इस सेक्टर का पोटेंशियल है। मैं फिर से बार-बार बोलता हूँ और इस बार भी यही बोलूँगा कि जिस सेक्टर से ये बिलोंग करते हैं वहाँ पे अभी डेवलपमेंट होना बाकी है, कुछ भी डेवलपमेंट नहीं हुआ। अगर आप बाकी के रेलवे I mean to से बाकी कंट्रियों के साथ अगर आप कंपैरिजन करते हैं तो हमारा रेलवेज़ काफ़ी ज़्यादा पिछड़ा है, और अगर ये डेवलप होगा तो डेफिनेटली इसका भी डेवलपमेंट ज़रूर होगा। इसलिए मैं रेलवे सेक्टर पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हूँ। इवन मैंने, अ, आरबीएनएल जो है दोस्तों काफ़ी छोटे लेवल से ख़रीदा है और सजेशंस दी हैं, और लोगों ने जिन्होंने भी ख़रीदा है उन्होंने अपना पैसा डबल किया है। हालांकि एग्जैक्टली लो पे कोई नहीं खरीद पाता, उसने टेन रुपीज़ का लो बनाया था, वहाँ पे कोई नहीं खरीद पाता, क्योंकि अगर आपने पुरानी बाइंग की है तो आपको उसको एवरेज आउट भी करना पड़ेगा। वही केस मेरे साथ हुआ था, मैं उसको एवरेज आउट कितना ही कर सकता हूँ। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। I repeat, इस शेयर को बेचेगा ना, क्योंकि आपके पास हीरा है, हीरा। धन्यवाद।